पनोर मंक्रो जो सोचता है वो करता है लालू परसाद यादो की पार्टी आरजेडी ने भी कल से जो बैठकों का मन्थन किया है इस बैठक में कहीं न कहीं लालू परसाद यादो अब फेलिवर नजर आ रहे हैं वो जो बहुमत का आकड़ा 122 का है वो तमान जुगत लगाने के बाद भी नहीं छूपा रहे हैं जी इधर कॉंग्रेस के विधायकों के तूट के बीच पूर्णिया में आज एक बड़ी बैठक बुलाई गई है क्या कॉंग्रेस के सभी विधायक और सभी निता वहाँ पर पहुँच चुके हैं ये एक बड़ा प्रस्ने क्योंकि गुपाल मंडल ने एक सवाल खड़ा कर दि कि कॉंग्रेस के लगबग आधे से जादा विधायक जो हैं वो जद्यू के संपर्क में हैं यानि कि जद्यू के साथ कॉंग्रेस के विधायक आ सकते हैं पूर्णिया की जो तस्वीर है वो साम के बाद असपष्ट होगी कि कितने विधायक चुकि कॉंग्रेस में इस वक्त 19 बिधायक है 19 बिधायक में से कितने बिधायक पूर्णिया में गए हैं बैठक करने के लिए राहूल गांधी भी वहाँ पर पहुँचेंगे इन तमाम चर्चाओं के बीच में ये चर्चा अब असपस्ट रूप से नजर आ रही है कि तूट तो मत चुकी है अलग-अलग पा पर विशेष चर्चा करने के लिए अपने संपादक नमन मिशा सर के पास शलते हैं इनसे जूडते हैं विशेष जानकारी सर देंगे सर पूर्णिया में कॉंग्रेस की बैठक है मंतन एकदम से चल रहा है बिहार में तोड़ जोड की स्थिति मची हुई है पूर्णिया में बोल रहे हैं आप 19 थें 19 है नहीं 19 थें अब 19 है नहीं जिस वक्त नितिश कुमार ने पाला बदलने की कोशिस की सबसे पहला खेल यही हुआ कि कांग्रेस को बिना भनक लगे जो बहुत पहले से कांग्रेस में स्लिपर सेल असोक चौधरी भाजपा जद्यू के थें वह एक बहुत हद तक मैं जो लगा कि नितिश सफल भी हो जाते लेकिन जो सुनामी राम नाम किया रही है उसके सामने जिस तरीके से राज़त बिना तयारी बिना बंदुबस्ती के उतर रहा है इंड्याट बंधन वो नितिश को नागवारा गुजरा इसलिए नितिश पलट रहे ह बीजरे हैं नितिश ने होतियार दे जाना इगा जब उदर से आएगा राम नाम का सुना बी तो यहतियार चला दिए गावाध में नितिश को आप यह मोका दें नहीं रहे हैं कुरे क्या राहूल गांधी जोत कर दिए हैं बूलानीय ही है पत्रकारों को लेकिं जहां ही तो काम भी गार्द दिया और केसी थैगी तो बोल दिया है नहीं नहीं चाहते हैं लेकिन दोते थाके ब मैं मिल जाया था है वरना राज़क trader का समझता उन्हार को है लागी चाहते हैं कि सारे विधायक साथ सांचत सारे जो मंत्री है वो इस्तिफा दे और सरकार से समर्थन ले-ले राजत वापस लेकिन जिस वक्त आप ये उस वक्त भी तेजसवी यादों अडे हुए है कि समर्थन वापस नहीं लेना है नितीज चछा से इतना प्रेम इतन रहें सुन रहे हैं यह सत्ता का मौह है जो हाद निकांस ला पर इतना संतूष्ट है तो कोई लडाई को जगडा कोई और नहीं होगा जंता के उपर फैसला छोड़ा कि जनता फैसला करें बिल्कुल और आप देखें जिस वक्त आप यह सब देख रहे हैं केवल छे से साथ विधायक कांग्रेस के पहुंचे हैं पूर्णिया में जो चर्जा की जा रही थी कि राहूल गांदी विशेस विमान से पहुंचकर उस बैठक को में समलित हो सकते हैं उ लेकिन कमों बेस कहानी यही है मेरा रिपोर्टर इस वक्त पुर्णिया में वहीं मौझूद है जहां पर यह बैठक हो रही है अंदर की खबर मेरे पास उखता जानकारी आ चुकी है कि अजीत सर्मा जिनकों तूटने के संका लगाया जा रहता वह वहां पहुंचे हुए है और उनके आज़ पास जो विधायकों की संक्या है अकिले सियादो और बाकी लोगों के साथ में वो लगवग 6 से 7 है यानि कांग्रेस के 19 विधायकों में से एक बड़ी संक्या कम से कम 12-13 विधायकों की गायब है और ये विधायक जो गायब है वो पाला बदल लेंगे ये पूर्णिया में जाता रहा हूं 6-7 गंटा लगता है साथ गंटा पहुंचते पहुंचते उनका मीटिंग खतम हो जाएगा दिन अगला आ जाएगा निटिस को मुख्यमंतरी की कुर्सी पिर से समाल लेंगे तब काजेंगा मीटिंग करने निश्चीत तोर पर यही नहीं ल अगर जद्यू के विधाकों को तोड़ने में सफल भी हो जाते हैं लालो यादो तो कहानी खतम निटीस आज इस्तिफाद देंगे और कल वह फिर से बिहार के मुख्यमंतरी बनेंगे सब कुछ भाजपा के हाथ में छोड़ दिया गया था और भाजपा ही मैंने कल कहा था प पुछता है तो भी जिए राबडी जी के घर पर अगनी समय को यहां था बगसर में कुछ और कारेक्व जो भी हो यहां भी थाबद लगता है तो क्या करते हैं तो इसको भीचते हैं सर्मसीन को भीच दिजिए समयाग लगा हुआ है राजद्यू राजद के के मां में वहीं जोग सपाट निश्यत तोर पर नितीज कुमार ने बहुत बड़ा पावर मूव किया है और इसकी वज़े से सभी का दिमाग काम करना बंद कर दिया है और जो कांग्रेस के विधायकों की नाम हम ले रहे हम बिना देरी के वो लिस्ट पूरी पढ़ दते हैं दिखिए जो व कंपास्ण नहीं पहुंच पाए हैं उनकी लिस्ट में कण्फ्यूजन हो रहा है अभी तक यह कुण नहीं नहीं हो पाया कि मौनोहरपसात पहूंच है कि दो तरफ पहूंचे आफ़ लिस्ट में विखर एंव पढ़ेंगे अजे कुमार सिंग जो जमौन पूर से यह यह नहीं पहुंचे हैं संतोष कुमार मिस्रा करगर वाले करगर वाले यह नहीं पहुंचे हैं आनंद संकर रोनंगावाद यह नहीं पहुंचे हैं विश्वनात राम राजपूर बक्सर में जो है यह भी बता है कि मुन्ना तिवारी के साथ है यह भी नहीं पहुंचे हैं बि इंचार विधायकों की जो कमी हो रही है उसको वहीं से लेकर आएंगे चलिए हम किसी पर आरोप नहीं लगा रहा है हो सब्सक्राइब को उनकी तो पुरूम में भी नितिसकुपार से कई मुलार मुलाकाते हुई है और को यह सोक्षोजी से पटने वाला उनका है नहीं बहुत हो सकता है कि पावर मुव के तौर पर वहां पहुंचे हो क्या हो सकता पड़ेगी तो पाच विधायक तो बुलाईएगा हमकों को ने तीस जमा सोक्षोज रिकलब थोड़ी आएंगे जिस कांग्रेस लेजर दिया समान दिया उसके उसके में टूट नहीं होने देंगे लेक कर लेती है तो यह खेल हो जाएगा लालू यादों का अंतिमदाव भी खेल हो जाएगा अगर कांग्रेस चूट जाती है तो इसका मतलब कि अभी जो तेजस्वी आदोसरकार समर्थन दिये हुए है इसका कोई आउशक्ता नहीं पड़ेगा खेल समान बाबा सभी जान लेत क्लियर कर दी है और इन बातों के बाद सिर्फ वही बद जाजा है कि यो पीछे हो चुका है थोड़सा उसकी चर्चा कर ली जाए तो आपको याद होगा कि असोग चौधरी अभी किसके साथ हैं असोग चौधरी नितिश कुमार के साथ हैं और समस्या कहां क्रेट हो सकती है जदियू में क्रेट हो सकती है जदियू के विधायकों कोहीं कहा जा रहा है कि वो गयव हैं पटल पे नहीं है उनके बात नहीं हो पा रही है इन सारी चर्चाओं के बीड़ जितने विधायक उधर कम हो रहे हैं उतने विधायकों को या प्लस करके या फिर एक बात कल से नम कहीं जो कॉंग्रेस में एक लंबे समय से प्रक्रिया चल रही थी लोगों को अपने पक्ष में करने के लिए और जो लोग नाराज थे बरतमान परिष्टीती थे क्योंकि कॉंग्रेस के एक बरिष्ट नेता से मेरी बात हुई थी तो आप मैंने चर्चा आप से किया था कि उन नितिश कुमार के सबसे करीबी और चाहते निताओं में से एक हैं उनके कैबिनेट के सबसे ससक्त मंत्रियों में से कहे जाते हैं उनके हाव भाव में तो ऐसी तरह का लग रहा था कि इस बार उनकी भूमिका बड़ी होने वाली है और कॉंग्रेस में अगर कुछ बड़ा हो है और इसकी तैयारी असोग शौदरी कर रहे हैं यह भी बाते सामने नजर आ रही है चले तो असोग शौदरी के मादेम से कॉंग्रेस में बड़ी तूट कराई जा रही है इस वक्त पूनिया में मात्रे 6-7 बिदायक पहुंचे कौन कौन से बिदायक जो है पाला बदल सकत हैं इस पर भी चर्चा हमारे संपादक नमन मुशा सर ने बता दिया है फिलाल अभी के लिए इतना ही लेगिन पलपल अपडेट हम आपको लगतार देते रहेंगे जुड़े रहेगा भारत लाइप के साथ दन्यवाद पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद